नमस्कार दर्शकों, आप सभी का स्वागत है। आज का दैनिक राशिफल कार्यक्रम लेके हाजिर हूँ। आज छठ व्रत की संध्या अर्घ है। अस्त होते हुए सूर्य को यानी डूबते हुए सूर्य को अग अर्घ देंगे छठ पबनैतनी। और आज के दिन आप सब सुबह में जरूर सूर्यदेव भुवन भास्कर को अर्घ दें और छठ पर्व के साथ आप भी घाट, नदी, सरोवर में जाएं और अर्घ दें। और आज 19 नवंबर दिन रविवार, आज के 2023 आज के दैनिक राशिफल शुरुआत करें भुवन भास्कर को अर्घ से। और मेष राशि और वृषभ राशि और कर्क राशि वाले के लिए दिन रहेगा शुभ। पूरा वीडियो को देखिए आज का दैनिक राशिफल। और आज आप सभी को वर्ल्ड कप जो है India और ऑस्ट्रेलिया के साथ होने जा रहा है, इसमें कप्तान जो है रोहित शर्मा के ऊपर जो है मैच का पूरा रहेगा। और इस वर्ल्ड कप के ऊपर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा आज। तो आज चलते हैं पहले आज का दैनिक राशिफल। मेष राशि वाले जातकों का आज का भाग सितारे क्या कहते हैं। आज का दिन आपके मेष राशि के जातकों का आज का दिन जो है बहुत अच्छा रहने वाला है। विषय पे जाने से पहले चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों को भी शेयर कीजिए। और आज जो मैं वर्ल्ड कप पे वीडियो बनाऊंगा उसको देखना ना भूलें। तो चलते हैं मेष राशि के जातकों का आज का भाग सितारे क्या कहते हैं। मेष राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए उत्तम रूप से फलदायक रहने वाला है। शासन में सत्ता का आपको पूरा लाभ मिलेगा और आपको लाभ के अवसर मिलते रहेंगे, लेकिन आपको नए लाभ के अवसर पहचान कर उन पर अमल करना होगा। संपत्ति संबंधित मामलों में आपको सावधान रहना होगा। जीवन साथी का सहयोग और सानिध्य आपको भरपूर मात्रा में मिलेगा। आप अपने माता-पिता की सेवा करने के लिए कुछ समय निकालेंगे, जिससे आप अपने मन में चल रही समस्याओं को लेकर उनसे बातचीत ही कर सकते हैं। वृषभ राशि के जातकों का आज का भाग सितारे क्या कहते हैं? वृषभ राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए सुख सुविधाओं में वृद्धि लेकर आने वाला है। सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे लोगों को कोई बेहतर अवसर हाथ लग सकता है। यदि आप कोई जिम्मेदारी ले तो उसे पूरा करने की पूरी कोशिश करें। कारोबार में आपको अपनी पुरानी योजनाओं से अच्छा लाभ मिलेगा, जिससे आपका आत्मविश्वास भी और बढ़ेगा। आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर रहेगी, लेकिन आप किसी को धन उधार ना दें, ना ही लें। आपके उस धन के वापस आने की संभावना बहुत कम रहेगी। मिथुन राशि, मिथुन राशि के जातकों का आज का भाग सितारे क्या कहते हैं? मिथुन राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए परोपकार के कार्यों से जुड़कर नाम कमाने के लिए रहेगा। लेन देन से संबंधित कोई फैसला आपको जल्दबाजी में नहीं लेना है, नहीं तो उसमें आपके कोई गलती हो सकती है और आप किसी <clears throat> अनजान व्यक्ति पर यदि भरोसा करेंगे, आप <clears throat> करेंगे, भाई बहनों से यदि आप कोई मदद मांगेंगे तो वह भी आपको आसानी से मिल जाएगी। आप अपनी भावनाओं का नियंत्रण बनाए रखें, नहीं तो समस्या हो सकती है। कर्क राशि, कर्क राशि के जातकों का भाग सितारे क्या कहते हैं? कर्क राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए कारोबार के मामलों में अच्छा रहने वाला है। आपकी कुछ योजना आपको अच्छा लाभ देगी और आप कोई महत्वपूर्ण जानकारी किसी से साझा ना करें, नहीं तो समस्या हो सकती है। और आप अपने कार्य को समय से पूरा करें, तभी आप अधिकारियों की आँखों का तारा बनेंगे। कारोबार में आप कोई महत्वपूर्ण निर्णय ले सके सकते हैं। संतान से आपकी किसी बात को लेकर कहा सुनी हो सकती है। किसी नए वाहन की खरीदारी करना आपके लिए अच्छा रहेगा। सिंह राशि, सिंह राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए लेन देन के मामले में अच्छा रहने वाला है। आप जल्दबाजी में कोई काम ना करें, नहीं तो आपसे कोई गलती हो सकती है और आप अपने डेली रूटीन पर पूरा ध्यान देंगे। आपकी मेहनत रंग लाएगी, लेकिन यदि आप कठिन परिश्रम करेंगे तभी आपको इसका लाभ मिलेगा। परिवार में यदि किसी सदस्य के विवाह में कोई बाधा आ रही थी तो वह आपके किसी परिजन की मदद से दूर होगी। कन्या राशि, कन्या राशि के जातकों का आज का भाग सितारे क्या कहते हैं? कन्या राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए प्रसन्नता दिलाने वाले रहेगा।
आवश्यक कार्य को समय रहते पूरा करें, नहीं तो समस्या हो सकती है। अपने बढ़ते खर्चों पर नियंत्रण बनाए रखें। आप कार्य क्षेत्र में अच्छी सोच का लाभ उठाएंगे, लेकिन आपको अपने कुछ विरोधियों से सतर्क रहना होगा जो मित्र के रूप में आपके शत्रु हो सकते हैं। आप अपने घर में कुछ वस्तुओं की खरीदारी पर भी अच्छा खासा धन व्यय करेंगे, लेकिन यदि आप किसी यात्रा पर जा रहे थे तो उसे गति कर दें, नहीं तो वाहन की अकस्मात खराबी, अचानक खराबी के कारण आपका धन खर्च बढ़ सकता है। तुला राशि, तुला राशि के जातकों का आज का भाग सितारे क्या कहते हैं? तुला राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए सुख सुविधाओं में वृद्धि लेकर आने वाला है। जल्दबाजी में आप कोई निर्णय ना ले, नहीं तो समस्या हो सकती है। परिवार में किसी नए मेहमान का आगमन हो सकता है। जो लोग प्रेम जी, प्रेम जीवन जी रहे वो वह अपने साथी को परिवार के सदस्यों से मिलवा सकते हैं। आपको अपने करीबियों से बातचीत करते समय वाणी की मधुरता को बनाए रखना होगा, नहीं तो समस्या हो सकती है। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि के जातकों का आज का भाग सितारे क्या कहते हैं? वृश्चिक राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए मिला जुला रहने वाला है। सामाजिक कार्यों में तेजी आएगी। परिवार के किसी हर्ष व मांगलिक कार्यक्रम का आयोजन हो सकता है। जो लोग आपसे आलस्य को <clears throat> अपने आलस्य को त्याग कर आगे बढ़ेंगे, तभी वह अपनी योजनाओं से अच्छा लाभ कमा सकते हैं। आप परिवार में सबको साथ लेकर चलने की कोशिश करेंगे, जिसमें आप कामयाब भी रहे होंगे। नौकरी में कार्यरत लोगों पर जिम्मेदारियों का बोझ बढ़ सकता है। धनु राशि, धनु राशि के जातकों का आज का भाग सितारे क्या कहते हैं? धनु राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए मिश्रित रूप से फलदायक रहने वाला है। भाई बहनों से चल रही अनबन दूर होगी, नजदीकियां आएगी। यदि आप शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो उसके लिए आप अपने किसी परिजन से बातचीत कर सकते हैं। आप आत्मविश्वास से भरे रहेंगे और संतान को यदि आप कोई जिम्मेदारी देंगे तो वह उसे उसे पर खरी उतरेगी। सामान्यता भावना आपके मन में बनी रहेगी। आपकी कुछ योजनाओं पर यदि विराम लगा हुआ था तो वह दूर हो सकता है। मकर राशि, मकर राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए सामान्य रहने वाला है। आपको कुछ नए संपर्कों से लाभ मिलेगा और आप किसी मित्र के घर दा, दावत पे पर जा सकते हैं। आप परिवार के सदस्यों के साथ पुरानी यादों को साझा करेंगे। विद्यार्थियों को आज शिक्षा में रणनीति बनाकर आगे बढ़ना होगा। यदि आप अपनी किसी काम में उनके नीति नियमों का पूरा ध्यान दें और व्यापार कर रहे लोगों के लिए अच्छा रहेगा। संतान के भविष्य को लेकर आप कोई प्लानिंग कर सकते हैं। कुंभ राशि, कुंभ राशि के जातकों का आज का भाग सितारे क्या कहते हैं? कुंभ राशि के जातकों का आज का दिन आपके लिए खर्च भरा रहने वाला है। आप अपने बढ़ते खर्च को लेकर परेशान रहेंगे, लेकिन आप कोई ऐसा काम ना करें जिससे कि परिवार के सदस्यों को समस्या हो और आप परिवार के सदस्यों के साथ किसी पार्टी आदि को करने के योजना बना सकते हैं। कार्य क्षेत्र में आपके दिए गए सुझावों का स्वागत होगा, जिससे आपको खुशी होगी। विद्यार्थियों को अपने कामों में ढील देने से बचना होगा, नहीं तो इसका असर उसकी पढ़ाई पर भी पड़ सकती है। मीन राशि, मीन राशि के जातकों का भा, आज का भाग सितारे क्या कहते हैं? मीन राशि राशि का उनका आज का दिन आपके लिए कोई बड़ी उपलब्धि लेकर आने वाला है। आपका आकर्षण को देखकर लोगों को हैरानी हो गई। विद्यार्थियों को शिक्षा में आ रही समस्याओं के लिए अपने गुरुजनों से बातचीत करनी होगी। नौकरी में कार्यरत लोगों के हाथ कोई अच्छा प्रस्ताव लग सकता है। आपको किसी पुरानी गलती से सीख लेनी होगी और उसे दबा दोबारा न <clears throat> न करें। मेष राशि से लेकर के मीन राशि तक का पूरी जानकारी दिया हूँ और आज मेष राशि से लेकर के मीन राशि तक का एक ही उपाय है। आज अगर आपकी ज़िंदगी में लाख मेहनत के बावजूद भी आपको तरक्की नहीं मिलता हो, लाख इलाज कराने के बाद भी आपका सेहत अच्छा नहीं हो रहा है, आप जो भी करते हैं अच्छा करने के लिए और आप दलदल में फंसते जा रहे हैं, तो इसका आज एक ही उपाय है। आज भुवन भास्कर सूर्यदेव को अस्त होते हुए सूर्य को अर्घ होगा, यानी आप उगते हुए सूर्य को आप जल देते हैं या देखते होंगे, डूबते हुए सूर्य को अर्घ आप नहीं देखते होंगे। तो इसलिए डूबते हुए सूर्य को अर्घ दीजिए और रविवार भी है, भुवन भास्कर का दिन भी है और डूबते हुए सूर्य को अर्घ दीजिए और सुबह फिर सोमवार 20 तारीख सोमवार जो चंद्र का दिन है वो जल्दी ही आपको फिर सूर्योदय के टाइम आप अर्घ दीजिए। आज अगर लहसुन प्याज खा चुके हैं, आज लहसुन प्याज का त्याग करें और सूर्य भगवान को आज शाम को भी अर्घ दीजिए और सोमवार के सुबह भी आप अर्घ दीजिए। तालाब हो, नदी हो, जहाँ पे छठ व्रती हो, वहाँ पे उनके सूप में, डाली में अर्घ दें और उनके पाँव छू करके घाट पे औकरी होता, औकरी अर्थात चने का, चने होगा, चना फूला हुआ घाट पे अगर गिरा होगा या मूंग का अंकुरित मूंग होगा या किसी पबनितनी से आप प्रसाद के रूप में औकरी जरूर मांग के आप खा लें, इससे आपका बहुत बहुत लाभ मिलेगा। इसी के साथ मैं अपने वाणी को विराम देता हूं। चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए। और मैं आज वर्ल्ड कप जो आज है, वर्ल्ड कप पे भी मैं वीडियो बना रहा हूं, आप उसको ज़रूर आप देखिए और सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों को भी शेयर कीजिए। आप सभी को छठ व्रत की हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। वर्ल्ड कप के लिए भी मैं पहले ही शुभकामना दे रहा हूं। प्रेम से बोलिए राधे राधे।